जी नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है असीस धनगर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल दा अहिलिया दस्तक साथियों सोसल मीडिया पर इन दनों एक चर्चा बहुत तेजी से चल रही है 2024 के चुनाओं आने बाले हैं और 2024 के चुनाओं में हर पिछड़ा और अतिपिछड़ा समाज अपने हक और हिस्सेदारी की बात कर रहा है आप सभी लोग इस बात से बाखू भी रूबरू हो चुके होंगे मेरी उमीद है साथियों उत्तर प्रदेश में कई सारे ऐसे समाज भी रहते हैं जिनकी संख्या तो काफी ठीक ठाक है लेकिन उसके बाबजूद भी उनको हिस्सेदारी नहीं मिल सकी लोगतंत्र में बहतर लोगतंत्र तो केबल तभी हो सकता है जब हर समाज को एक समान समझा जाए हर समाज को हिस्सेदारी मिलनी चाहिए जब तक हर समाज को हिस्सेदारी नहीं मिलेगी तब तक किसी भी कीमत पर लोगतंत्र का ये गुलदस्ता कभी महक नहीं दे सकता क्योंकि अक्सर ये देखा जाता रहा है जिस समाज की सत्ता आ जाती है जो समाज सत्ता में आ जाता है जो समाज तागत में आ जाता है वो समाज फिर बाकी अपनों से छोटे समाजों का सोसड़ करने लगता है लेकिन आखिर ये कब तक चलेगा आखिर ऐसा कब तक होता रहे आप लोगों ने देखा होगा मैं सीधे तोर पर कहूं ओविशी के अंदर सही मायने में चंद जातियों का ही विकास आखिर क्यों हो पाया जो जो जातियां सत्ता में आती गई जिन-जिन जातियों की सरकार बनती चली गई उन जातियों ने बिचारधारा तो एक रखी लेकिन नियाए एक नहीं रखा आप लोग अच्छे से रूबूरू होंगे इस देख के अंदर मुख्य तोर पर तीन बिचारधाराओं पर पार्टियां चल रही है पहली बिचारधारा बो है जो बरतमान सत्ता की है हिंदुबादी रूप में जो उभर करके आई है दूसरी बिचारधारा बो है जो उत्तर पर देश में समाजबादी पार्टिय के रूप में हमेशा लगातार आगे बढ़ती रही थी जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ पिच्डे बर्ग की राजनीती करने वालों की ये बात बिलकुल कड़ भी है लेकिन इस पश्ट है पिच्डे बर्ग की राजनीती करने वाले हैं हमेशा उन्होंने कही न कहीं पिछडो के नाम के पूरे पिछडो के कोटे को अपनी ही जाती बिशेस को दे दिया आखिर यह कहाँ तक सही है और इसका परणाम यह आया चंद सालों के अंदर कि जाती बिशेस का ही विकास हो पाया dhp और इनी चीजों से तंगा करके भाजपा एक बिकल्प बनी उत्तर प्रदेश में। अर्निता पिष्डे बर्क की आबादी इस देश के अंदर आज लगबक 60-65% हो चुकी है। और इतनी बड़ी आबादी होने के बाबजूद भी सही माइने में नियाई नहीं मिल पा रहा है। कहीं न कहीं एक द्रश्टी से देखा जाए तो गलत है चाहें वो पिछड़ा हो या वो दलित हो या सोसित या बंचित समाज हो क्योंकि हम इन समाजों की बात इसलिए करते हैं देश में सबसे ज़्यादा अत्यचार इन ही समाजों पे होता है। ऐसे ही जब बहुजन विचारधारा की बात आई तो मायावती जी ने जाती विसेश का विकास जादा किया और उस पूरे कोटे में यानि की विसेश कर पूरे स्थी कोटे में भी जाती विसेश का ही विकास हो पाया। बाकी बहुत सारे समाज ऐसी में आते हैं चाहें वो धोबी समाज हो बालमी की समाज हो खटेक समाज हो तमाम ऐसे समाज लेकिन उन लोगों का विकास इतना नहीं हो सकत उनके जन प्रतिनेदी इतने नहीं बन सकें। लडाईयां चलती रही अपनी राजने तिक हिस्सेदारी की। आखिर ये देश आज की इस्तिती में जा कहा रहा है। आज बच्चा बच्चा चीखने लगाए कि महगाई ये महगाई है। किसी दौर में ये कहा जाता था कि लोग सुकून से रहा करते थे। साथियों उत्तर प्रदेश में एक सीट पड़ती है हात्रस। एक ऐसी सीट है जो उत्तर प्रदेश की बहुचर्चत सीट रही है। और इस सीट से इस बार ये सुना जा रहा है कि ये सीट रालोद और समाजबादी पार्टी के गढ़बंदन को जा सकेगी। और उसमें भी कहीं ना कहीं आगरा से पूर्ब जिला पंचायत अद्यक्ष राकेस्त बगेल और फ्राकेस्त धनगर जी को प्रत्यासी बनाया जा सकता है। ऐसे तमाम सारे सबाल खड़े होते हैं कि वाकई में इनको टिकेट दिया जाएगा और यदि इनको टिकेट दिया जाएगा तो ये कितने बहतर रहेंगे। साथियों 24 का चुनाव बहुत करीब है समाजबादी पार्टी ने अपनी पहले लिष्ट भी आप सभी लोगों के सामने सेर कर दी है। और उस लिष्ट में कहीं न कहीं पिछले बर को तबज्ज़ दी गई है क्योंकि अब तक नौन यादब काश्टों को कहीं न कहीं समाजबादी पार्टी में वो तबज्ज़ नहीं थी। क्योंकि नौन यादब में जितने भी समाज आते हैं कहीं न कहीं ऐसा लोग कहा करते थे कि उनके साथ अन्याय हुआ है उन्होंने हमेशा बोट देने का काम किया लेकिन उनको कभी भी बोट लेने की लाइक बनाया ही नहीं गया तो सातियों उत्तर प्रदेश की हात्रस की सीट यदी राकेश बगहेल के खाते में डाल दी जाती है तो सायद पूरे आकड़े बदलते हुए नजर आ सकते हैं मुकाबला बड़ा कड़ा हो सकता है इसमें कोई दोराए नहीं है क्योंकि आगरा की आयत्मात्पर सीट से राकेश बगहेल पहले भी लड़ चुकी है और बहुजन समाच पार्टी जो आज ही कही जा रही है कि सबसे निचलित तबके पे कहीं न कहीं पूरे उत्तर प्रदेश में पहुँच चुकी है क्योंकि किसी भी राजनेतिक पार्टी की हैसियत केबल उसके प्रत्यासियों की जीत से ना पी जाती है तो साथियों इन आकडों के अनिसार देखा जाए तो बहुजन समाच पार्टी जो आज बत्तर इस्तिती में आ चुकी है उस पार्टी से भी टिकट लेकर के राकेश धनगर और राकेश बगेल एतमातपुर की सीड से लगभग एक लाख बोट लेकर किया है यह बड़ी बात है कि परदेश की सबसे तीसरे नंबर की पार्टी कहें तो कोई बुरा नहीं होगा आज के दौर में क्योंकि पार्टी के पिरत्यासियों की स्थिती ही ऐसी है और वो पार्टी से जब व्यक्ति एक लाक के मेहच बोट ला सकता है तो सायद समाज बादी पार्टी और रालोट से टिकेट मिल गया तो हाथ रस के अंदर एक बहुत बड़ी चुनाती के रूप में खड़ा हो सकता है लेकिन अब सवाल पैदा होता है कि आखिर टिकेट दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा सातियों ये तो खैर आने वाला समय ही बताएगा हम आप लोगों के साथ इसी तरह बने रहेंगे कमेंट सेक्षन में अपनी राय जरूर दीजिएगा हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो एक नए टॉपिक के साथ में तब तक लिए जय हिंद जय भारत